नए टैक्स स्लैब्स के हिसाब से आपको कितना Income Tax देना है, एग्जाम्पल्स के जरिए जानिए in just a minute. New tax regime के अंडर Income Tax रिबेट लिमिट को पांच लाख से बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दिया गया है। अगर आपकी सैलरी सात लाख रुपए तक की है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना। क्यों? क्योंकि उस पर रिबेट है। अब मान लीजिए आपकी सैलरी है नौ लाख रुपए, तो कभी भी फ्लैट टैक्स नहीं लगता कि उस नौ लाख पर एक परसेंटेज थोप दिया जाए। स्लैब के हिसाब से इस नौ लाख का डिवीजन होगा। Income of zero to three lakh rupees nil, income of three to six lakh rupees five percent, income of six to nine lakh rupees ten percent, income of nine to twelve lakh rupees fifteen percent, income of twelve to fifteen lakh rupees twenty percent, income above fifteen lakh rupees thirty percent. अब नौ लाख की सैलरी का डिवीजन इन स्लैब्स के हिसाब से होगा, यानी पहले तीन लाख पर नो टैक्स, अगले तीन लाख पर पांच प्रतिशत यानी पंद्रह हजार रुपए, उससे अगले तीन लाख पर दस प्रतिशत यानी तीस हजार रुपए। So the total tax you pay on salary of nine lakh rupees is forty five thousand. अगर यही कैलकुलेशन हम पुरानी स्लैब्स के हिसाब से करते तो रकम होती साठ हजार रुपए, यानी नए टैक्स रिजीम के अंडर टैक्स फाइल करने पर इस केस में पच्चीस प्रतिशत कम टैक्स पे करना होगा, which is a good news.